जी नमस्कार राजगढ़ वासियों, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। राजगढ़ के जितने भी किसान हैं इस खबर को देखकर मायूस होंगे। वैसे जो किसान लोग हैं उनके मन में एक चिंता जरूर होगी कि उनकी फसल खराब ना हो जाए, और ऐसे में मौसम विभाग ने भी राजगढ़ जिले के किसानों को चेतावनी भी दी है और अलर्ट भी जारी किया है। कहा है कि अगले कुछ दिनों तक बारिश की संभावना है, कहीं पर ओले भी गिर सकते हैं। ऐसे में खेत में कटी हुई फसल कई किसानों की है, खेत में खड़ी हुई फसल भी कई सारे किसानों की है और ऐसे में किसानों की चिंता बड़ी है। राजगढ़ जिले के किसानों की हर बार की यही दिक्कत होती है, क्योंकि राजस्थान की बॉर्डर पर हमारा जिला है। ऐसे में हमारा मौसम बहुत जल्दी चेंज होता है, तो जब फसल कटाई का समय होता है तब हमेशा मौसम जो इंद्रदेव है वो अपना खेल दिखाते हैं और राजगढ़ जिले के किसानों को मायूस करते हैं। फिर इंद्रदेव जब मायूस करते हैं उसके बाद में राजगढ़ जिले के किसानों को नेता लोग भी मायूस करते हैं, वादे करते हैं कि हम आपको सर मुआवजा देंगे, फसल का बीमा आपको मिलेगा, लेकिन असलियत यह है कि पिछले कई सालों के बीमा, फसल बीमा अभी तक नहीं मिले हैं, पिछले कई सालों के मुआवजे भी अभी तक नहीं आए हैं किसानों के खाते में। तो एक बड़ी चिंता है। ऐसे में किसान करे तो करे क्या? राजगढ़ जिले के किसानों के ऊपर जो ये इंद्रदेव का साया है, इससे वो कैसे बच सकते हैं? सभी किसान पुत्र हैं, हम भी किसान पुत्र हैं, हमारे पापा भी खेती करते हैं, हमें भी पता है कि तिरपाल ढकना, तिरपाल की व्यवस्था करना, जो फसल है उसको इकट्ठी करके एक जगह रखना, ये सबसे पहले यानी कि प्राथमिकता का काम यही होना चाहिए। जितनी फसल जितनी जल्दी आप निकालेंगे, हो सकता है कि जो बड़े किसान हो उनको घास फूस की जरूरत ना हो, उनके लिए उनके घर पे अगर गाय ढोर ना हो, हमारी मालवी में अगर बोले तो, तो वो लोग हार्वेस्टर से उनकी फसल को निकलवा सकते हैं ताकि उनकी फसल जल्दी निकल जाए। और भी तमाम सारे तरीके हैं, आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं क्योंकि आप लोग ग्राउंड लेवल पर काम करते हैं, आप लोग हमारे अन्नदाता है, आपको टिप्स देने की कोई आवश्यकता भी नहीं है क्योंकि आप लोग मुझसे बेहतर ज्ञानी हैं और मुझसे बेहतर जानते हैं। लेकिन ये नौबत नहीं आना चाहिए कि हमें सरकार के सामने मुआवजे के लिए हाथ फैलाना पड़े। किसान सक्षम है सब कुछ करने में, इसलिए इस मौसम से भी हमें मिलकर लड़ना है, इस मौसम से घबराना नहीं है। अगर हम घबरा जाएंगे कि यार मौसम खराब है बारिश हो जाएगी, यार मौसम खराब है ऐसा हो जाएगा, तो निश्चित तौर पर मौसम खराब है, अभी इतनी तेज बारिश है, इतना नुकसान वाला काम हुआ नहीं है। उसके पहले ही यदि हम हमारी फसल को इकट्ठा करने में लगे, हमारे परिवार के जो सदस्य हैं, जो बच्चे हैं, उनको भी अगर आप लगा लें कुछ दिनों के लिए, चार पाँच दिनों के लिए, तो निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा हो सकता है। हमें सरकार के आगे हाथ फैलाने से जो है वो बचना है, क्योंकि सरकार तो केवल वादे करती है सर। आपने देखा होगा आपकी फसल के जितने बीमा हैं उन बीमों में कितने बीमा आपको मिले हैं। आपने देखा होगा जितने मुआवजों के वादे सरकार ने आपसे किए हैं उन मुआवजे के वादों में कितनी सच्चाई है, कितने मुआवजे पिछले फसल का मुआवजा आप लोगों को मिला है क्या? आप देखिए, सरकार केवल आपको दिलासा देगी, आपके कंधे पर हाथ रखेगी और बोलेगी कि हम किसान के साथ हैं, लेकिन असल में होता कोई भी नहीं है। ये एक काली हकीकत है और राजगढ़ जिले का किसान भुक्तभोगी है सर इसका। लहसुन के प्याज आप दे, लहसुन के और प्याज के जो पिछला पेमेंट है वही देख लीजिए, वही अभी तक अभी आपके खातों में नहीं डाला होगा। तो ऐसी तमाम सारी चीज़ें हैं, ऐसी तमाम सारी बातें हैं जो करना चाहते हैं कैमरे के सामने, लेकिन उन बातों का कोई मतलब नहीं रह जाता, क्योंकि सरकार जो वादे किसानों से करती है वो केवल चुनाव के समय में करती है। अभी आपको हो सकता है कि इस फसल का मुआवजा भी मिल जाए, लेकिन हमें सरकार के भरोसे नहीं रहना है। इसलिए बोल रहा हूँ मुआवजा मिल जाए, क्योंकि विधानसभा चुनाव बहुत नज़दीक है सर, और राजगढ़ का किसान इंद्रदेव के इस प्रकोप से त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा है और हम चाहते हैं कि वो इससे लड़े। ये मौसम है, इस मौसम से मुक्ति मिले या ना मिले, लेकिन जितनी जल्दी अगर हम हाथ हाथ चलाएंगे उतनी जल्दी हमारा काम होगा। तो तमाम सारी चीज़ें हैं। राजगढ़ का किसान अभी अलर्ट पर है, मौसम विभाग ने भी भारी बारिश का अलर्ट किया है राजगढ़ में। हो सकता है ओले भी गिरे, हो सकता है तमाम सारी चीज़ें हों। हम तो भगवान से यही प्रार्थना करते हैं कि हमारे किसानों पर इंद्रदेव कहर ना बरपाए, हमेशा की तरह उनकी अच्छी फसल हो। पिछले कई सालों से राजगढ़ में इतनी अच्छी फसल नहीं हुई है कि राजगढ़ का किसान माला माल हो। हम चाहते हैं कि आप माला माल हो, क्योंकि जब किसान के हाथ में पैसा आता है तो बाजार में पैसा आता है, और बाजार में जब पैसा आता है तो हर एक घर में खुशहाली होती है, चाहे वो व्यापारी हो, चाहे वो बनिया हो, चाहे वो कोई भी हो सर। किसान के हाथ में पैसा होगा तो पूरा देश सक्षम बन सकता है। तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं। बाकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।